तीस साल बाद तीन राजयोग एक साथ शुरू होंगे अच्छे दिन, हर कार्य में मिलेगी सफलता। ज्योतिष शास्त्र मुताबिक चैत्र नवरात्र का आरंभ 9 अप्रैल से हो रहा है। वहीं हिंदू नववर्ष संवत 2081 भी शुरू हो रहा है। नववर्ष पर तीन राजयोगों का निर्माण हो रहा है। ये राजयोग शश और अमृत सिद्धि योग और सर्वार्थ सिद्धि योग हैं। वैदिक ज्योतिष के मुताबिक हिंदू नववर्ष के राजा मंगल हैं। वहीं इस साल मंत्री शनि देव हैं। ऐसे में शनि और मंगल देव का प्रभाव पूरी साल देखने को मिलेगा, जिससे कुछ राशियों की किस्मत चमक सकती है, साथ ही धन दौलत में बढ़ोतरी हो सकती है। आइए जानते हैं ये लकी राशियां कौन सी हैं। वृष राशि। वृष राशि के लिए हिंदू नववर्ष लाभकारी साबित हो सकता है। वृष राशि वालों इस साल कार्यक्षेत्र में अच्छी सफलता प्राप्त करेंगे और कई नए बिजनेस भी इस दौरान शुरू कर सकते हैं, जिससे आपकी आय में अच्छी वृद्धि होगी, आपकी इच्छाओं की पूर्ति होगी। साथ ही इस साल नए कार्य की शुरुआत हो सकती है। वृष राशि वालों छात्रों के लिए ये समय अच्छा रहेगा। इस दौरान वह किसी प्रतियोगी परीक्षा में पास हो सकते हैं। साथ ही प्रॉपर्टी और वाहन भी खरीद सकते हैं। आप किसी यात्रा पर जा सकते हैं और घर पर भी कोई कार्यक्रम हो सकता है। मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों हिंदू नववर्ष आप लोगों के लिए अनुकूल साबित हो सकता है। मिथुन राशि वालों आपकी आय में जबरदस्त बढ़ोतरी हो सकती है। साथ ही आय के नए सोर्स बन सकते हैं। मिथुन राशि वालों परिवार में सुख शांति रहेगी और पारिवारिक सदस्यों में आपसी प्रेम भी बना रहेगा। साथ ही इस साल आपको योजनाओं में सफलता मिलेगी, मान सम्मान और प्रतिष्ठा की भी प्राप्ति होगी। साथ ही राजा मंगल की वजह से पुराने चले आ रहे कर्जों से मुक्ति मिलेगी और निवेश के लिए समय काफी अनुकूल रहने वाला है। मिथुन राशि वालों धन लाभ होगा, साथ ही व्यापार का विस्तार होगा। धनु राशि। धनु राशि वालों हिंदू नववर्ष धनु राशि के लोगों को लाभप्रद सिद्ध हो सकता है। धनु राशि वालों आपको समय समय पर आकस्मिक धन लाभ होगा। साथ ही अगर आप साझेदारी में बिजनेस कर रहे हैं तो इच्छित लाभ प्राप्त कर पाएंगे और आपके बैंक बैलेंस में अच्छी बढ़ोतरी होगी। वहीं इस साल धनु राशि वालों आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। आप कोई वाहन और प्रॉपर्टी खरीदने का मन बना सकते हैं। धनु राशि वालों आप धन की सेविंग करने में भी सफल रहेंगे। साथ ही आपके साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी।